हेलो स्टुडेंट्स वेलकम अगें टो लेंगरे देतिमन तो देखिए लास्ट वीडियो हमने व्यक्तिगत बिविन्ता का चैप्टर किया था जिसमें हमने जान लिया था कि दो व्यक्ति कभी वी जो हैं एक समान नहीं होते हैं उनमें सारिरिक, मानसिक, बौर्दिक या समव गात्मक इन सभी पक्षों में अंतर पाया जाता है और यहीं अंतर व्यक्तिगत बिविन्ता के नाम से हम जानते हैं ठीक है जहां हमने कई डेफिनेशन भी देखी थी क्रो एन क्रो की डेफिनेशन में कि एक ही उम्र के बालकों में जो अधिगम की ततपड़ता है वह समान ह ऐसा आवश्यक नहीं है यानि सीखने की जो ततपड़ता है वह भी एक बालक की दूसरे बालक से अलग होती है ठीक है इसकीनर की परिवासा देखी थी हमने कि विकास की जो बिविन अवस्थाएं होती है उसमें व्यक्तिगत बिविन्ता पाई जाती है तो overall हमने बात कर ली कि व्यक्तिगत बिविन्ता क्या होती है यानि एक व्यक्तिगत दूसरे व्यक्ति से अलग होना जितने भी गुण है चाहे वो समवेग आत्मक हैं पौदिक हैं मानसिक हैं या शारिरिक विसेस्थाएं हैं विसेस्थ बालक जो हैं जिनको हम असमानने बालक भी कहते हैं यान तो इसके उपर जितनी भी कैटिगीरी होंगी, जितनी भी श्रेणियां होंगी, प्रतिवासाली बालकों की, स्रजनात्म बालकों की, ठीक है, तो ये सब भी विसिस्ट आवशक्ता वाले बालक कहलाएंगे, इसी तरीके से यदि हम नीचे की श्रेणि में जाते हैं, तो जो प पहले है, प्रतिवासाली बालक, गौड गिफ्टिड चाइल, तो ये विसिस्ट बालक है, असामानने बालकों की श्रेणि में आ जाते हैं, तो तर्मन की जो बुद्धी लब्दी, जो तालिका थी, वो हमने देखी थी, जिसमें हमने देखा कि जिनकी बुद्धी लब्दी 140 से अधिक होती है, तो वह प्रतिवासाली बालकों की श्रेणि में आते हैं, सारे रिक रूप से जो स्वस्तो होते हैं, ये मानसिक रूप से भी स्वस्तो होते हैं, यदि इनकी पढ़ाई की हम एजुकेशन की बात करें, तो सामानने बालकों की अपेक्षा जो है अधिक हो गेस्ट आल्ट का तो वो जो थियोरी है वो इन बालकों पर बिल्कुल लागू कर सकते हैं क्योंकि सूज यानि की अचानक से जो है decision लेना या कोई भी problem उसका solution निकालना तो ये जटके से कर लेते हैं ठीक है तो इनका जो बौदिक जो लेवल होता है वो अधिक होता है सामाने बालकों की अपेक्षा और जो भी ये लक्षर निधारित कर लेते हैं उसको ये करके ही रहते हैं फिर भी ये विसिस्ट बालक हैं कैसे तो वो हम यहाँ पढ़ने वाले हैं तर्मन वा मैरिल जिन बालकों का IQ 140 से अधिक है तो वे शारिरिक समवेग आत्मक और सामाजिक दर्श्री से परतिवासाली होते हैं और ये एक एक अर्थ जो है वो मैं आपको समझा चुकी हूँ तो टर्मन की परिभासा है टर्मन की शारणी में ही इन्होंने बताया है IQ जिनका 140 से अधिक है तो वो परतिवासाली है याद परतिवासाली जो शब्द है वो केवल उन एक परसेंट बालकों के लिए किया जाता है जो कि सबसे अधिक बुद्धी मान होते हैं ठीक है क्रो एंड क्रो का कहना है कि परतिवासाली बालक वे दो तरीके के बालक होते हैं जिनकी बुद्धी जो है 130 से अधिक होती है या वे जो कला, न्रत्य और संगीत खेल में तेज होते हैं तो इन्हों ने दो तरीके के बालक जो है वो बताए हैं कि ये जो प्रतिवा साली कहलाएंगे एक जो की सैक्षिक उपलब्दियों में सामानने बालकों से अधिक है यानि इनका IQ 130 है ठीक है उससे अधिक है और दूसरे वो होते हैं जो सिक्षा में नहीं बलकी जो अन्ने फील्ड होती है वहाँ पर दक्ष होते हैं कला है, न्रत्य है, संगीत है, खेल में यहाँ पर जो है वो सामानने बालकों की अपिक्षा तेज होते हैं ठीक है तो थोड़े से जो ये क्लू है इनको याद रखिए टर्मन की जो डेफिनेशन है उसमें IQ 140 से अधिक ये बालक प्रतिवा साली कहलाते हैं इसकी इनर कहते हैं कि प्रतिवा साली जो है वो 1% बालक है जो सबसे अधिक बुद्धी मान है क्रो एंड क्रो जो है इन्होंने दो तरीके के बालक बताए प्रतिवा साली एक तो जो है जिनकी बुद्धी लब्धी 130 से अधिक है दूसरे वो जो कि कलान रत्य और संगीत खेल में तेज हैं HAVING HERT कहتे है को कुछागर बुद्धी यानी की तेज बुद्धी वाला प्रतिवा वान वालक वह है जो निरंतर किसी भी उचित कारेशेतर में अपनी अद्वुत कारे कुशल्ता और प्रवीरता का परिशए देता है यानी की कोई भी कारे होता है उस कारेशेतर में जो है लगातार काम करना प्रतिवासाली बालक की योगता होती है, और कारे वह भी बहुत अच्छे तरीके से किया जाता है, तो कारे कुशलता उसमें पाई जाती है, प्रमीरता दक्षता उसका परिचे वह प्रतिवासाली बालक देता है, विसेस्ताओं में देखिए, जो हमने परि इनकी बुद्धी लब्दी 140 या इससे अधिक होती है, इनकी मानसिक योगिताएं उचिस तरकी होती है सामानने बालकों से, जैसे की समस्या समाधान है, कोई भी समस्या है उसका समाधान करने में आगे रहते हैं, ठीक है, सोचना, अगर कुछ भी सोचना है, फटाफट से जो ह ठीक है, यानि चिंतन जो है, वह भी इनका समानने बालकों के अपिच्छा जो है, अधिक अच्छा होता है, जिग्या सा, कोई भी नई चीज होती है, उसको जानने की इच्छा इनके अंदर होती है, अंतर दृष्टि वाले होते हैं, अपने से अधिक आयू वाले ये दोस् फॉर्मूला, तो हमने उसमें क्या देखा था, कि में अपन सीए, ठीक है, इस तरीके से फॉर्मूला था, आपको याद आया होगा, मल्टीप्लाइ हंड्रेड, ठीक है, तो यहाँ पर जो है वो, आप समझेए, मल्टीप्लाइ हंड्रेड है, में यानि की मानसिक आयू, तो यहाँ पर जो मानसिक आयू है बालक की, वो वास्तविक आयू से अधिक होती है, हो सकता है वो बालक 10 वर्स का हो, और 12 वर्स के बालक के जैसा जो है, वो सोचने की शमतार रखता हो, उसके जैसी जो है, उसकी सेक्शिक उपलब्दिया हो, ठीक है, तो अपने से अधिक जायत की भावना पाई जाती है, कोई भी कारिन को दिया जाता है, उसको बखू भी बहुत अच्छे तरीके से ये निभाते हैं, ये अध्यन में विसेश योगिता रखते हैं, यानि कि स्टडी में विसेश योगिता रखते हैं, सैक्षी को उपलग दियां, सामाने बालकों से अधिक मिलेंगी इनमें नेतरत्व का गुण पाया जाता है ये भी हमने देखा था कि निरने करने की शमता जिसमें अधिक होगी तो उसमें नेतरत्व का गुण जो है वह है भी पाया जाएगा ठीक है अतारकिक चिंतन है या प्रश्न करने की प्रवती जो है इनमें बहुत अ तो इसी कौन सी जो है नेगिटिव क्वालिटी है इन में देखिए ये बेचेन रहते हैं तथा रूची ना होने पर लापरवाही दरसाते हैं क्योंकि सामाने बालकों के पेचा बहुत स्पीड से काम कर लेते हैं तो इनको बेचेनी हो जाती कि अब क्या करें तो एक जगे टि में तब वो लापरवाही दिखाते हैं सेकिन नमबर पर है कि ये स्वार्थी और अलोचक होते हैं यानि कि स्वार्थी होते हैं अपने से जो है मतलब होता है और अपने विचारों के माध्यम से दूसरे के विचारों की ये अलोचना करते हैं कि नहीं ये सही नहीं है जो मैं जो है वो खराब मिलेगी ये नियम सिद्दान्तों के खिलाफ जो है वो आवाज उठाते हैं यानि ये दबू प्रवति के नहीं होते हैं नेतरत्र करने की शम्ता इन में होती है तो इस वज़े से कोई भी नियम जो है कोई भी रूल यदि नया बनाया गया है और वो गलत हो रहा है ठीक है कोई भी सिद्दान्त जो है वो इनको गलत लग रहा है तो उसके विरुद ये आवाज उठाते हैं उसके बाद देखिए प्रतिवा सारी बालक की समस्या है कौन-कौन से समस्या होती है हाला कि समायोजन की समस्या जो है इनमें होती है नई परिष्थितियों में ये अपने आपको समायोजित्य कर लेते हैं लेकिन कई बार क्या होता है जैसे कि पढ़ाई यदि ये करते हैं तो ये दूसरे बालक को अपने साथ में कराने में इनको कटनाई मैसूस होती है लंबे समय तक अकेले रहकर अधिन करने इनकी आदत होती है तो ये वहाँ पर समायोजन नहीं कर पाते हैं नहीं करते हैं कि तुमको तो कुछ भी नहीं आता है तुमको तो इतना भी नहीं आता है ये भी नहीं कर सकते हो, इतना तो मैंने इतने कम समय में कर लिया था तो हींता की भावना जो है, ये भी समस्या होती है, बुद्धी के दुरुपयोग की समस्या कई बार क्या होता है, कि ये बहुत अधिक बुद्धी मान होते है, IQ इनका अधिक होता है तो गलत दिसा में यदि ये चले जाएं तो अपनी बुद्धी का जो है दुरूप योग कर बैठते हैं तो ये समस्या भी प्रतिवा साली बालक की होती है फिर देखें प्रतिवा साली बालकों की सिक्षा यानि एक अध्यापक जो है इन बालकों को कैसे सिक्षित कर सकता है तो सबसे पहले इनको अलग जो है स्कूल की विवस्था ना करके अलग क्लास की विवस्था ना करके इनको सामानने बालकों के साथ में ही पढ़ाना है थीक है विशाल तथा बिविद्व पाठेक्रम यानि इनका जो पाठेक्रम है वो विशाल कर देना चाहिए सामाने बालकों की तुलना में ताकि जो है इनको बोड़ियत महसूस ना हो और ये अपने कारे में लगे रहें व्यक्तिगत निर्देशन और परामर्श की आवशकता होती है तो इनको टाइम टू टाइम ये देना चाहिए थर्ड है विशेस सिक्षण विधी इनका प्रियोग प्रतिवासाली बालकों के लिए हम कर सकते हैं योजना विदी है ठीक है प्रोजेक्ट विदी है करके सीखना अनुसंद्धान है खोज विदी है जहां पर बालक नई चीजों को खोजेगा उसमें उसका टाइम वह लगेगा जादा और वह उसमें व्यस्त रहेगा और इसके साथ में इसकूल में हम लाइब्रेडी जो है पुस्तकाले जो है उसकी सुविधा भी कर सकते हैं ताकि विध्य जो है जो कि अधिक बुद्धिमान है अधिक प्रतिवासाली है तो वो अपना जो है वहां पर अपनी योगिता जो है दिखाए पुस्तकों का जो है सहारा लेकर अपने ज्ञान को बढ़ाए सामाजिक वह नैतिक मूल्यों की सिक्षा जो है वह देनी चाहिए एक वर्स में दो कक्षाएं उतीन करने की जो है वो छूट देनी चाहिए जैसे कि यदि बहुत ज्यादा इंटेलिजेंट है और वह सेकिंड ग्लास में पढ़ रहा है तो उसको जो है प्रमोट करके फोर्थ ग्लास में जो है एड्मिशन डिला सकते हैं ताकि उसकी सैक्षिक जो उपलब जो है वो एक सिख्षक को अपनाना चाहिए प्रतिवासाली बालकों के लिए तो ये प्रतिवासाली बालकों की विशेशताएं थी प्रतिवासाली बालकों को हम कैसे सिख्षत कर सकते हैं ये हमने देखा गिलफोर्ड का कहना है कि स्रजनात मक्ता का संबंध किससे है उत्प पादक्ता से लगाया यानि कुछ ना कुछ प्रोडेक्ट जो है वो निकल कर आना तो स्रजन किसी चीज का निर्मान करने से होता है तो ऐसे बालक जो हमेशा कुछ ना कुछ नया करने की सोचते हैं उनके विचार जो हैं वो हमेशा इस तरीके के होते हैं कि भविश्य में क्या तो आसे जो बालक होते हैं उनको हम सुर्जनात्मक बालक कहते हैं जो हमेशा कुछ ना कुछ नया विचार हो सकता है कुछ वस्तूएं हो सकती है जिनका निर्मान करते दिखाई देंगे तो इस्टन का कहना है कि जब किसी कारे का परिणाम नवीन हो और उप्योगी हो नया तो हो और उसके साथ साथ कैसा हो उप्योगी हो उप्योग करने वाला हो तो ऐसे जो बालक हैं वो स्रिजनात्मक बालक की श्रिणी में आ जाते हैं जिनके काम करने का परिणाम हमेशा नया निकलेगा जो की दूसरों से हटके होगा और वो उपयोगी होगा स्रिजनात्मक बालक की विसेस्ताइं क्या होती हैं तो हमने अच्छे से ये क्लियर कर लिया था कि उनमें धारा प्रवाहिता, मौलिकता, नवीनता ये गुन पाया जाते हैं बुद्धी लब्दी जो है इनकी अधिक होती है जिग्यासा की मात्रा जो है जानने की इच्छा जो किलकर आते हैं किसी ना किसी रूप में क्योंकि हर चीज का स्रजन करना निर्मान करना जो है इनकी आदित होती है सहासी सोभाब के होते हैं किसी भी चीज से डरते नहीं है क्योंकि जिग्यासू प्रवती होती है तो कठिन से कठिन कारे को करने के बारे में ये सोचते हैं यात्मक बालक जरूरी नहीं है कि वो स्टडी में बहुत अच्छा हो ठीक है कलपना शीलता होती है कलपना में खोई रहते हैं दिवास वपन वाले होते हैं यानि दिन में भी सपने देखने वाले होते हैं और जो भी सपने देखते हैं उनको ये पूरा करने के बारे में सोचत लोच सीलता यानि की परिवर्तन तो समय के साथ जो है बदलाव लाना ये इनकी विसेश्था होती है जैसी परिस्तिती होती है उसके अकॉर्डिंग जो है ये अपने आपको धाल लेते हैं स्रजनात्मक्ता के विकास में सिक्षक की क्या भूमिका रहती है यदि एक बालक जो है स्रजन्शील है तो उनके विकास में एक सिक्षक जो है उसका क्या कारे रहेगा सुतंत्र वातावरन जो है उपलब्द कराई सिक्षक आत्मा अनुशाशन और आत्मा मुल्यांकर की योग कर जो है और भी उनकी स्रजनात मक्ता का विकास हो सकी अभिनव कार्य करमों का आयोजन करना तो एक सिक्षक की जो है ये कार्य रहते हैं कि वो स्रजनात मक्ता का विकास करे एक बालक में यदि वो स्रजनसील बालक है तो उसका क्या करे विकास करे उसे और बढ़ावा दे तो वे बालक जिनकी बुद्धी लब्दी सत्तर से कम होती है और जो बहुत दुबले पतले कमजोर और छोटे हाइट के होते हैं ठीक है अकसर आपने देखा होगा तो ऐसे बालक जो है वो मंद बुद्धी बालक कहलाते हैं और इनका जो भासा जो होती है इनकी वो इसका जो है प तो पहले जो है मंद बुद्धी बालक और पिछले बालक जो है इसमें किसी प्रकार का अंतर नहीं होता था लेकिन 1913 इसवी में इंग्लेंड में mental deficiency act जब बना था तो उसमें इनको अलग कर दिया गया मंद बुद्धी और पिछले बालक जो है उनों में अंतर किया गया ये आश्थिर होते है यानि कभी भी रोने लग जाते हैं कोई भी जगे पर थीक है उसने लग जाते हैं इनको सही गलत का कोई ग्यान नहीं होता है language इनकी proper नहीं होती है ठीक है और सरीर से भी जो है ये सामान्य बालकौ जैसे नहीं दिखाई देते हैं बहुत दुबले पतले कमजोर और हाइड जो है इनकी अक्सर छोटी मिलेगी तो ये जो definition है वो किसकी है क्रों एन क्रों की है कि वे बालक जिनकी भुद्धी लब्धी सत्तर से कम होती है ऐसे बालक मंद बुद्धी बालक कहलाते हैं उननिस सो निन्यानवे में जीन स्टार्ट में सबसे पहले मंद बुद्धी बालकों का अध्यन किया तो आप ये लाइन जो है वो ध्यान में रखें विस्व में सबसे पहले मंद बुद्धी केंदर जो है 1837 ईस्वी में सैगवी ने पैरिस में खोला था कब खोला था 1837 में कहां पैरिस में खोला गया था विसेस्ताइं देखिए सारे रिक न्यून्ता यानि की विकलांग होते हैं सरीर से जो हैं ये कमजोर होते हैं दुबले पतले होते हैं सामाजिक न्यूंता समाज में भी जो हैं ये अपने आपको सिर नहीं रख पाते हैं समवेगात्मक न्यूंता होती है समवेगात्मक दस्टी से अस्थिर होते हैं जैसे की हसने ही लग जाएं रोने ही लग जाएं मोईलिक ताका अभ़ाव पाया जाता है कोई भी प्रॉब्लम ये दियाती है तो उसको solution जो है वो नहीं करपाते है अनौखे पन की कमीन में रहती है रूरी वादी होते हैं अंद विश्वासी होते हैं जो भी पहले से चली आ रही है चीजें उनी पर विश्वास करते हैं इनकी सब्दावली जो है वो दोस्पूर होती है यानि भासा जो है इनकी प्रॉपर नहीं होती है अच्छे तरीके से बात ये नहीं कर पाते हैं रुचियां सीमित होती है ज्यादा चीजों में इंट्रेस्ट नहीं होता है और बहुत सिंपल ये होते है समायोजन योगता कमजोर होता है यानि कि किसी से भी समायोजन कर पाना इनके लिए असंब्यवसा होता है सीमित मानसिक बौदिक शम्ता तो इनकी जो बौदिक शम्ता होती है वह भी कैसी होती है सीमित होती है ठीक है इनके अंतरव्यक्तिक संबन जो है वो अच्छे होते हैं यानि कि ये अधिक दोस्त जो है वो बना लेते हैं और जादा दर दोस्त जो है इनकी उम्र से कम उम्र के बच्चे जो है ये इनके दोस्त मिलेंगे और इसके अलावा जो है इनमे आत्म विश्वास की जो है कमी होती ह आतम निरवर्ता जो है इसकी कमी होती है ठीक है खुद से जो है वो कारे करने में असमर्थ होते हैं और सार रिक मानसिक रूप से जो है ये अस्वस्त होते हैं ठीक है जब भी कोई प्रॉब्लम आती है मंद बुद्धी बालकों के सामने में तो इस सबसे पहले जो है सकपका ज और कोई भी चीजे यदी जानने वाली होती है, यानि जिग्यासु प्रवती के बिलकुल नहीं होते हैं, किसी भी चीज को जानने की इच्छा इनकी नहीं होती है, उसके बाद देखिए मन्द बुद्धी बालकों की सिक्षा, अब देखिए मैंने आपको बताया था कि हमें ज सामानने बालकों के साथ ही सिख्षा देनी चाहिए। तो हम मंद बुद्धी बालकों को सामानने बालकों के साथ ही सिख्षा नहीं दे सकते हैं। तो ये खुद भी नहीं पढ़ पाएंगे और सामाने बालक जो हैं इनको देख कर इनका मजाक उड़ाएंगे ठीक है क्योंकि ये कोई समस्यात्मक बालक नहीं होते हैं की कोई समस्या जो हैं वो create कर रहे हों और इनको extra time दे कर study कराई जाए और बापस समानने बालकों के साथ पढ़ सकें ये ऐसे बालकों होते हैं जिनको हम कितना भी पढ़ा लें उनको अच्छे तरीके से समझ में नहीं आता है सोचने समझने की जो शमता होती है इनमें कम होती है जनम जात जो हैं ये मंद बुद्धी बालक होते हैं तो ऐसे बालकों को हम कैसे सिक्षित करेंगे तो इनको जो है हम जो किताबी ग्यान है उससे हटकर सिक्षा जो हम दे सकते हैं इनके लिए विसेस विध्याले या विसेस सिक्षक होते हैं इनका जो पाठे करम होता है वह भी विसेस होता है और जिसमें देखिए साररिक सिक्षन यानि फिजिकल एजूकेशन की सिक्षा हम दे सकते हैं या आर्थिक रूप से जो प्रैसिक्षन है वह दिया जा सकता है जिसमें हस्त कौसल की सिक्षा यानि हातों से कोई भी कारणे जो चु tattoo जिसमें इनकी जो भी समस्या है पहले उसको पर्खा जाए, देखा जाए और उसको शोट आउट kiya जाए, ऐसी विदिया अपनाई जाए, मूर्ट वस्तू और चित्रों से जो है सिक्षा इनको दी जाए यानि कोई भी चीज इनको object जो है वो दिखाया जाए और फिर जो है इनको सिक्षा दी जाए क्योंकि किताबी ज्यान जो है वो इन बालकों के लिए सही नहीं है मंद बुद्धी बालकों का वरगी करन तो जड़ बुद्धी बालक है सबसे पहला इडियर यानि जिनका IQ 0 से 25 होता है तो ऐसे जो बालक जो है वो दो वर्स के बालकों जैसा विवहार करते हैं अब देखिए कोई जो 25-26 वर्स का व्यक्ती हो और वो दो वर्स के बालकों जैसा विवहार करें तो उसको सिक्षा नहीं दी जा सकती प्रैसिक्षित उसको नहीं किया जा सकता मूर बुद्धी बालक जो है जिसका IQ 25-50 वर्स होता है यह 3-7 वर्स के बालक जैसा विवहार करता है तो सारीरिक प्रैसिक्षिण इसको दे सकते हैं लेकिन इसको उचित सिक्षा नहीं दी जा सकती सीमान्त बुद्धी वालक या शीन बुद्धी वालक जो की मूर बुद्धी वालक से थोड़ा सा सही होता है IQ इसका 70-80 होता है तो हम जो है अगर यदि जोर लगाएं तो इन्हें सामान्ने बालकों की तरह सिक्षा जो है वो संभव हो सकती है हो सकता है कि इन्हें हम सामान्ने बालकों की तरह सिक्षित कर सकें यदि हम भरपूर कोशिश करते हैं इसके अलावा मूर बुद्धी वालक या जड़ बुद्धी वालक जो है इनको सिक्षित नहीं किया जा सकता मानसिक मंदता पर महतपुन प्रथम अध्यन जो है विक्तर बच्चे पर जीन इतार ने फ्रांस में किया था तो ये थोड़ी important line है हो सकता है आपके exam में आ जाए कि मानसिक मंदता जो है उस पर पर सबसे पहला जो अध्यन है किसने किया जीन इतार ने किया फ्रांस में किया विक्तर बच्चे पर किया British Mental Deficiency Act क्या कहती है कि जो मानसिक मंदता होती है मंद बुद्धी बालक है वो जनम जात नहीं होते है बलकि 18 वर्स से पहले या तो उनको कोई ऐसी बीमारी हो गई है इस वज़े से वो मंद बुद्धी हो गए है या कोई चोट लग गई है या उनके मस्तिक्स का विकास जो है उस चोट लगने से जो है बीमारी होने से जो है रुक गया है इस वज़े से जो है मानसिक मंदता है तो इन्हों ने जो है जो मन्द बुद्धी बालक है इनकी चार केटिगरी बताइए कौन-कौन सी तो नाम जो है वो आता है देखिए मन्द बुद्धी बालक जो है उसका ही दूसरा नाम है मंगोलिज्म मंगोलिज्म कह लें मांसक मंदता कह लें या मंद बुद्धी कह लें तो जो मांसक दुरबलता जो है जिनकी अधिक होती है यानि कि मांसिक रूप से अत्यधिक दुरबल है ठीक है कारण क्या होता है एंड्रो काइन जो ग्लेंड होती है उसमें असांतुलन और प्यूस ग्रंथी की गती जो है धीमी पढ़ जाने के कारण जो है मांसिक दुरवलता होती है और यदि हम क्रोमोजोम की बात करें तो यहां पर 46 के स्थान पर 47 क्रोमोजोम होते है ठीक है और उसके बाद दूसरे तरीके के जो बालक है मंद बुद्धी बालक वो एक है बोनापन यानि बहुत ही कम हाइट होती है इनकी लगवग 3 फीट इनकी लंबाई होती है माइक्रो सपैली यानि की सूक्ष्म तो कपाली बिसंगती जो है यहां होती है बालक का सिर्ज का अकार जो है वो कैसा होता है छोटा होता है ठीक है तो बिलकुल एबनॉर्मल दिखाई देता है ऐसा व्यक्ति हम देखते हैं ऐसा बालक जो जिसका सर छोटा दिखाई दे और बॉड़ी जो है उसकी बड़े जो व्यक्ति होते हैं उनके जैसी हो हाइड्रोसफैली जो होते हैं जिनके मस्तिक समय सेरे ब्रोव स्पाइल द्रव से अत्यदिक जमाव से ये हाइड्रोसफैली जो है वह हो जाते हैं इनका सिर का आकार जो है वो बड़ा होता है ठीक है तो ये जो चार प्रकार हैं ये SS Penrose ने अपनी बुख Biology of Mental Defect में बताए हैं इनके बारे में नहीं पूछता है लेकिन नाम जो है वो हो सकता है एक्जामिनर पूछ ले तो मंगोलिज्व, माइक्रोसेफैली, बोनापन और हाइड्रोसेफैली ये चार प्रकार ऐसे स्पैंडरोज ने अपनी बुख में बताए मानसिक मंदता के अन्य प्रकार भी है जैसे की एक शब्द है फैनिल, कैटोन यूडिया, प्रोटीन उपापचे में गड़ बड़ी के कारण जो है मानसिक मंदता होती है टर्नल सलनक्षन केवल बालिकाओं में होता है एक ही लेंगिक क्रोमोजोम की उपस्तिती के कारण जो है ऐसा होता है क्लाइन फेंटर्स जो सलनक्षन है ये केवल बालकों में ही एक अतरिक्ट क्रोमोजोम के कारण होता है दुर्बल एक्स सलनक्षन यानि 23 युग्म के गुड़ सूतर के एक्स गुड़ सूतर जो है उसके कमजोर हो जाने के कारण होता है ठीक है तो हम देखते हैं कि जो है 46 गुणसूतर होते हैं यानि 23 जोड़े होते हैं तो 23 वे युग्म के गुणसूतर के यानि X गुणसूतर जो है उसके कमजोर हो जाने के कारण ये प्राब्लम होती है प्रेडर विल्ली सलनक्षन यानि पंद्रवे गुण सूतर में कुछ तत्वों की कमी के कारण जो है ये मानसिक मंदता होती है ठीक है तो ये जो अन्य नाम है थोड़ा सा आप नाम जो है वह ध्यान में रखिएगा कि मानसिक मंदता के प्रकार है ये फैनिल केंटो नूरिया, टर्नल सलनक्षन, क्लाइन फेंटर सलनक्षन, दुर्बल एक्स सलनक्षन, प्रैडर विल्ली सलनक्षन तो आज हम यहीं तक करेंगे और नेक्स्ट वीडियो में हम पिछरा बालक ये पढ़ेंगे जो की बहुत इंपोर्टेंट है क्योंकि आप लोगों को पढ़ना क्या है दिवासाली बालक जो है उसके बारे में बहुत अच्छे से डेटेल में पढ़ना है और जो पिछले बालक है उनके बारे में डेटेल में पढ़ना है और समस्यात्मक बालक जो है उनके बारे में डेटेल में पढ़ना है और अच्छे से लर्ण करना है ठीक है चलिए मिलते ह मेक्ट वीडियो में थेंक यू